हेलो नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम एक संपादकीय लेख पर डिस्कशन करेंगे और ये संपादकीय लेख मुख्य रूप से जो यूपीएससी है और यूपीएससी के अलावा अगर आप उत्तर प्रदेश की पीसीएस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण, मैं अंडरलाइन करना चाहूँगा इस चीज़ को, ये वाला जो आज का संपादकीय लेख है, क्योंकि आपको पता है कि संसद का जो सत्र चल रहा है वर्तमान में, संसद का सत्र, इसमें जो काम हुआ वो बहुत ही कम काम हुआ और इसमें जो विपक्ष था वो ठीक प्रकार से हिस्सा नहीं लिया और जो चर्चा का स्तर होना चाहिए था संसद में उसका बहुत ही नकारात्मक प्रभाव पड़ा है इस वाले के संसद के सत्र में। और आप जानते हैं कि संसद के जो सत्र चलते हैं उसके लिए कुछ धन आवंटित किए जाते हैं। आपको पता है कि जो भी सत्र होते हैं उसके लिए पहले से ही एक टाइम टेबल होता है, फिर उसके लिए धन आवंटित किए जाते हैं, पूरा शेड्यूल बनता है, कौन कौन से बिल पेश किए जाएंगे, चर्चा कितना होगा, कितना कितना समय प्रोवाइड किया जाएगा। एक बहुत बड़ा इसमें एक मानव संसाधन, एक पूंजी लगी होती है, धन लगा होता है। और जब कोई भी विधेयक जो है संसद में पेश किया जा रहा है और उस पर डिस्कशन नहीं हो पा रहा है, इस कारण से कि उस पर विपक्ष जो है आ, भाग नहीं ले रहा है, वो किसी न किसी कारण से विरोध कर रहा है, तो इससे बिल जो है वो एक्ट के रूप में भले ही बदल जाएं, बिल जो है वो एक्ट के रूप में भले ही बदल जाएं, लेकिन जो एक लोकतांत्रिक प्रक्रिया के तरीके से किसी बिल को एक्ट बनना चाहिए उसमें एक बाधा होती है। क्योंकि आपको पता है कि संसद एक ऐसी संस्था है, अपना भारत का संसद जो है वो एक ऐसी संस्था है जो एक मंच प्रोवाइड करता है सभी सांसदों को कि वो देश के लिए, देश के लोकतंत्र के लिए, देश के नागरिकों के लिए जो आ, कानून बन रहे हैं उनके विकास के लिए, उनके कल्याण के लिए उस पर चर्चा करें। क्योंकि विचार विमर्श करने से कई सारी जो उसमें चर्चाएं, चर्चा करते समय बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो निकल करके आते हैं, उसमें पॉजिटिव निगेटिव चीज़ें आती हैं, फिर एक सही निष्कर्ष तक पहुंचते हैं। लेकिन जब एक्ट में, एक्ट बनाने की प्रक्रिया में अगर विपक्ष शामिल नहीं होगा तो जाहिर सी बात है उस पर जब चर्चा का स्तर बहुत ही कम रहेगा, बहुत ही कम उस पर डिबेट होंगे, तो उस एक्ट में लोकतंत्रात्मक वाली बातें जो हैं वो समाप्त हो जाएंगी। और जो एक्ट, एक खूबसूरत एक्ट, एक लोकतांत्रिक एक्ट होना चाहिए, वो कहीं ना कहीं उसमें मार्ग में बाधा पड़ेगी। तो चलिए हम इसको एक एक पॉइंट टू पॉइंट देख लेते हैं। संपादकीय लेख एक है इसमें, विषय क्या है, संसद अपनी निरीक्षण भूमिका का त्याग कर रहा है। क्या संसद अपनी निरीक्षण भूमिका का त्याग कर रहा है? तो इस प्रकार के प्रश्न यूपीएससी के एग्जाम में पूछ सकता है कि क्या भारतीय संसद अपनी निरीक्षण भूमिका का त्याग कर रहा है? क्या भारतीय संसद में हाल ही के समय में चर्चाओं का स्तर बहुत ही नीचा रहा है? इसका आपको समीक्षा करना है, विश्लेषण करना है। ऐसा प्रश्न यदि आपके सामने आ जाए तो आप कैसे उसका विश्लेषण करेंगे? तो यहाँ पे सबसे हम पहले संदर्भ बिंदु देखते हैं। क्या संदर्भ बिंदु, हम सबसे पहले रेफरेंस देखते हैं कि किस रेफरेंस में ये बात जो है वो चल रही है।
संसद का मानसून सत्र आपको पता है चल रहा है, संसद का जो मानसून सेशन होता है वो सत्र पता है आपको, एक मानसून सत्र होता है, एक शीतकालीन सत्र होता है, एक अपना बजट सत्र होता है। संविधान में सत्र की तो बात की गई है, लेकिन सत्र ये तीन प्रकार के सत्र होंगे। आ, ये इस चीज़ की बात संविधान में नहीं की गई है कि मानसून सत्र, शीतकालीन सत्र, बजट सत्र, ऐसे ये तीन प्रकार के सत्र होंगे। संविधान में सिर्फ ये बात कहा गया है कि साल में किन्हीं भी दो सत्र के बीच में छः माह से अधिक का अंतर नहीं होना चाहिए, बस ये बात कहा गया है। यानी कि साल में हम कम से कम दो सत्र कर ही सकते हैं, लेकिन दो सत्र के बीच में एक छः माह का अंतर नहीं होना चाहिए। लेकिन भारतीय संसदीय प्रक्रिया में तीन सत्र को अपनाया गया है मुख्य रूप से। इसके अलावा भी दूसरे सत्र बुलाए जा सकते हैं, लेकिन जो मोटी मोटा सत्र है वो तीन सत्र के रूप में जाना जाता है। तो मानसून सत्र वो चला जो कि बहुत ही ज़्यादा निराशाजनक था, क्योंकि ये लगातार चौथा सत्र था जो मूल कार्यक्रम से पहले समाप्त हुआ था। आपको पता है कि जो कार्यक्रम बनते हैं, प्रोग्राम बनते हैं, कौन से बिल पास किए जाएंगे, उसमें एक समय का निर्धारण टाइम टेबल बन जाता है। तो ये लगातार चौथा ऐसा सत्र था जो मूल कार्यक्रम से पहले समाप्त हुआ था और 2020 का एक शीतकालीन सत्र रद्द कर दिया गया था। फिर अगला बिंदु है कि सत्र के पूर्व समापन का मतलब है कि कोविड नाइन्टीन प्रतिक्रिया और रणनीति, यानी इसका मतलब क्या है। देखिए, सत्र के पूर्व समापन का क्या मतलब हम निकाल सकते हैं। कोविड नाइन्टीन प्रतिक्रिया और रणनीति, एलएसी पर चीन के साथ तनाव, ना कि एलएसी जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है वहाँ पे चीन के साथ तनाव बढ़ रहा है, तो इस कारण से भी सत्र का पूर्व समापन हो गया हो, या कोविड नाइन्टीन में जो है आ, सरकारें सही तरीके से काम करें, ज़्यादा इन सब जो संसदीय प्रक्रिया है उससे थोड़ा सा दूर रहें, अपना समय उसमें ना बिताएं, आ, सही तरीके से एक्टिव होकर काम करें, तो इस क्षेत्र में इस कारण से हो सकता है कि पूर्व समापन हो गया हो। आर्थिक स्थिति भी एक कारण हो सकती है, मुद्रास्फीति, किसानों की समस्याएं अपनी हैं। पेगासस स्नूपिंग आपको पता है जो इसराइल की एक कंपनी है पेगासस, जो एक कह लें कि मालवेयर जिसको बोलते हैं, स्पाईवेयर बोलते हैं, वो बनाई है, उसके लिए विपक्ष ने बहुत ही हंगामा किया था। तो पेगासस स्नूपिंग के बाद साइबर सुरक्षा आदि जैसे कई मुद्दों पर चर्चा नहीं की जा सकती है। तो ये चर्चा वाले विषय शायद नहीं समझे जाएं, इसलिए कि जो सरकार की गोपनीयता है वो चीज़ बाहर ना आए, तो इसलिए इन चीज़ पर चर्चा नहीं हुई, इसलिए भी पूर्व समापन हो गया है। पूर्व समापन का एक बहुत बड़ा कारण ये भी हो सकता है कि विपक्ष ने इसमें हिस्सा नहीं लिया, तो जो बिल्स वगैरह थे वो बहुत जल्दी जल्दी पास हो गए। ये देखिए, हमारे भारत का संसद संसद है, कितना खूबसूरत संसद है, भारतीय संसद है ये। देखिए इंडियन पार्लियामेंट है ये, जो कि ऊपर से टॉप से देखेंगे तो सर्कल में ऐसे हैं।
चलिए, तो क्या होता है कार्य समय, इसको हम जान लेते हैं। क्या क्या होता है कार्य समय, ये टाइम टेबल जो बात की जा रही है ये क्या होता है। भारतीय संसद ने शायद ही काम किया है, क्योंकि सरकार और विपक्षी दलों द्वारा चर्चा किए गए विषयों पर बहस द्वारा दोनों सदनों को प्रायः बाधित किया गया था। ठीक है, आपको पता है कि संसद में जो है काम नहीं हो सका क्योंकि विपक्ष जो है उसमें बाधा पहुंचा रहा था, वो भाग नहीं ले रहा था, विरोध कर दे रहा था कई मुद्दों को लेकर के। लोकसभा और राज्यसभा ने अपने मूल रूप से निर्धारित समय को क्रमशः 19% और 26% काम किए हैं। यानी लोकसभा और राज्यसभा जो उसका मूल निर्धारित समय था उसका अगर राज्यसभा की बात, लोकसभा की बात करें तो 19% जो है काम किया है और राज्यसभा 26%, यानी दोनों का औसत अगर निकालें तो करीब करीब हम कह लें कि 24% मान ले चलिए, यानी 24% काम हुआ है, केवल एक चौथाई काम किया गया है इस बार की सत्र में। सोचिए कितना, 75% काम हुआ ही नहीं है, 25% काम ही केवल हुआ। 20 से अधिक विधेयक बिना किसी चर्चा के बहसबंदी के अंदर पारित कर दिए गए। सोचिए 20 से ज़्यादा विधेयक जो हैं बिना चर्चा किए पास कर दिए गए। इससे क्या होगा, जैसे जो भारतीय संसदीय प्रणाली है उसमें यह है कि पूरे भारत को अलग-अलग संसदीय क्षेत्र में जो कॉन्स्टिट्यू जो कॉन्स्टिट्यूट एरिया है उसमें डिवाइड कर दिया जाता है। जो पार्टी सबसे ज़्यादा सीटें जीतती हैं वो उस पार्टी की सरकार बन जाती है, लेकिन जिस पार्टी की सरकार नहीं बन पाई है उसका भी प्रतिनिधित्व जो है वो अपनी जनता का प्रतिनिधित्व संसद में करता है। तो उसके क्षेत्र की जो समस्याएँ हैं, उसके क्षेत्र के जो मुद्दे हो सकते हैं, जो आकांक्षाएँ हो सकती हैं, उसको यदि संसद में नहीं उठाया जाएगा तो सोचिए उस क्षेत्र के लोगों का प्रतिनिधित्व तो संसद में हो ही नहीं रहा है। फिर तो वो लोग तो सड़क पे धरना दे रहे हैं, प्रतिनिधित्व तो संसद में होता है भाई, सड़क पे तो होता नहीं है। तो सोचिए 20 से अधिक विधेयक जो हैं बिना किसी चर्चा के बहसबंदी के अंतर्गत पारित कर दिए गए। इसके अतिरिक्त लोकसभा द्वारा पारित 18 विधेयकों में से केवल एक पर 15 मिनट चर्चा हुई। सोचिए जो लोकसभा द्वारा पारित हुआ है विधेयक वगैरह इस सत्र में, तो 18 विधेयकों में से केवल एक विधेयक पर चर्चा हुआ, वो भी 15 मिनट चर्चा हुआ। ये सब एग्जाम्पल हैं कि किस तरीके से जो लोकतांत्रिक प्रक्रिया होनी चाहिए वो नहीं हो पाया है। राज्यसभा में भी विधेयकों को बिना चर्चा के पारित कर दिया गया था और केवल दो विधेयकों पर एक घंटे से अधिक तक चर्चा की गई थी, तो राज्यसभा में भी वैसे पारित हो गया। लोकसभा में एक भी सदस्य ने, क्या लोकसभा में एक भी सदस्य ने पंद्रह विधेयकों के पारित होने पर कोई चर्चा नहीं की थी। प्रत्येक विधेयक को संबंधित मंत्री के संक्षिप्त वक्तव्य के बाद पारित कर दिया गया। कोई भी विधेयक जब पारित होता है तो उसके अनेक चरण होते हैं। सबसे पहला चरण तो ये होता है कि उसका एक पहले टाइम टेबल बन जाता है कि उसको संसद के सामने पेश कब करना है। उसके बाद ये होता है कि जो संबंधित मंत्री जो है, यदि मंत्री को कहा जा रहा है, नहीं तो किसी सदस्य को कहा जा रहा है जो उस पार्टी का हो, उस सरकार में हो, तो वो जो है पेश कर सकता है। लेकिन कुछ ऐसे महत्वपूर्ण विधेयक होते हैं जिसको मंत्री ही पेश करते हैं।
तो मंत्री उसको सबसे पहले संसद के सामने एक वक्तव्य रखता है, उद्देश्य बताता है कि ये विधेयक है, इस विधेयक का ये उद्देश्य है। उसके बाद दूसरा चरण जो होता है उस उद्देश्य पर चर्चा की जाती है। क्या उस उद्देश्य पर जो विधेयक है उसके उद्देश्यों पर चर्चा की जाती है, उसके सिद्धांतों पर चर्चा की जाती है। अगर चर्चा में ऐसा महसूस हो रहा है कि इसको जो है समिति को भेजा जाना चाहिए, किसी कमेटी को भेजा जाना चाहिए, तो वो कमेटी को पास होती है। कमेटी में लोकसभा, राज्यसभा या दूसरे दूसरे पार्टियों के लोग का एक कह लें कि उसी अनुपात में आ जाते हैं, जिससे वो बैठ करके छोटी सी कमेटी बना करके उस पर डिस्कशन कर लेते हैं। फिर ये अपने सुझाव जो हैं वो पेश करती हैं, फिर उस पर फिर से डिस्कशन होता है, फिर वो राज्यसभा में जाता है, राज्यसभा में भी डिस्कशन होता है, वो भी कमेटी बना सकती है, वो भी डिस्कशन करती है। उसके बाद सिफारिशों के साथ लोकसभा को भेजती है, लोकसभा उसकी सिफारिश को माने या ना माने, धन विधेयक के संबंध में सिफारिश वो देती ही नहीं है, मतलब दे तो उसका कोई मतलब भी नहीं है। राज्यसभा सिफारिश देती है, लोकसभा चाहे उसको मान ले चाहे ना माने। उसके बाद राष्ट्रपति को जाता है, बाकायदा हस्ताक्षर होता है। तो ये पूरी एक प्रक्रिया होती है। लेकिन लोकसभा में एक भी सदस्य ने पंद्रह विधेयकों के पारित होने पर कोई चर्चा ही नहीं की थी। प्रत्येक विधेयक को संबंधित मंत्री के संक्षिप्त वक्तव्य के बाद ही पारित कर दिया गया। छोटा सा वो अपना उद्देश्य बताया क्या है, उसको पेश किया, फटाफट वोटिंग हुई, खत्म हो गया कहानी। एक विधेयक में अनुसूचित जनजाति जो एसटी है, अनुसूचित जनजाति आदेश संशोधन कार्यवाही बैठकों के अनुसार इस पर 10 मिनट तक चर्चा की गई थी, जिसमें सात सदस्यों ने बात की थी, दो मंत्रियों ने हस्तक्षेप किया था और मंत्री ने जवाब दिया था, जो दर्शाता है कि चर्चा योग्य नहीं थी। क्या चर्चा योग्य नहीं थी? इतना महत्वपूर्ण विधेयक अनुसूचित जनजाति आदेश संशोधन कार्यवाही पे जो है चर्चा ठीक प्रकार से नहीं हो पाई। अच्छा, भारतीय संसद की बात करें अगर संविधान में, तो संविधान का यदि आर्टिकल 79 देखेंगे तो उसमें कहा गया है कि भारत का एक संसद होगा। फिर आर्टिकल 80 में आएंगे तो उसमें कहा गया है कि जो राज्यसभा होगा, राज्यसभा के गठन, ये सारी प्रक्रियाएं वो आर्टिकल 80 में है। आर्टिकल 81 में देखेंगे तो उसमें है लोकसभा का गठन प्रक्रियाएं, ये सारी चीज़ें। तो 79 संसद है, 80 राज्यसभा है, 81 लोकसभा है। सब भारतीय संविधान की अनुच्छेद है तीन महत्वपूर्ण। इस सत्र के दौरान पेश किए गए विधेयक को इसी सत्र में पारित कर दिया गया था, इसलिए सदस्यों को विभिन्न विधेयकों के शोध और जांच के लिए समय नहीं दिया गया था। अब सोचिए, संसद में सही तरीके से चर्चा हो सके, एक कह लें सैद्धांतिक चर्चा हो सके, मुद्दों पे ठीक प्रकार से चर्चा हो सके, इसके लिए संसद में एक बहुत ही रिच लाइब्रेरी भी है। संसद में एक लाइब्रेरी है, कहने की पुस्तकालय है, पुस्तक भवन है, जहाँ पर यदि संबंधित मंत्री या कोई भी जो सांसद है वो जा करके कोई भी विधेयक पे पुस्तक पढ़ना चाहे, उस पर जानकारी इकट्ठा करना चाहे तो वो कर सकता है। उनके पास अपने भी अधिकारी होते हैं, उनसे भी डिस्कशन करते हैं। लेकिन अब जब ये लाइब्रेरी में जाएंगे तो उस पर शोध करेंगे, अनुसंधान करेंगे, जो विधेयक पेश किए जा रहे हैं उससे रिलेटेड वो तथ्य निकालेंगे, अपने तर्क पेश करेंगे। अब लाइब्रेरी में नहीं जा रहे हैं, वो जांच अनुसंधान कर नहीं रहे हैं, तो सोचिए उस एक्ट में चाहे जितनी भी अच्छी बातें हों, लेकिन जो प्रक्रियागत कह लें खामी है वो बनी ही रहेगी उसमें। एक यह एक नया विकास है, क्योंकि यह देखा जा सकता है कि पंद्रहवीं लोकसभा जो 2009 से 14 तक चली थी में 18% विधेयक एक ही सत्र में पारित किए गए थे। यह आंकड़ा सोलहवीं लोकसभा में बढ़कर तेईस तैंतीस प्रतिशत हो गया कि तैंतीस प्रतिशत विधेयक एक ही सत्र में जो है पारित कर दिए गए। और निवर्तमान संसद में साठ प्रतिशत हो गया है कि जितने विधेयक थे साठ प्रतिशत विधेयक जो है फटाफट उसी सत्र में पारित कर दिए गए। 2020 में राज्य विधानसभाओं में भी 19 विधानसभाओं के सभी विधेयकों में से इक्यानवे प्रतिशत विधेयक पेश किए जाने के पाँच दिनों के भीतर पारित कर दिए गए। यानी कि जो लोकतंत्र लोकतांत्रिक कह लें व्यवस्था हो सकती है वो न सिर्फ लोकसभा में बल्कि राज्य की विधानसभाओं में भी देखा जा सकता है। 2020 के राज्य विधानसभाओं में 19 विधानसभाएं ऐसी रही हैं जिनका 91 प्रतिशत विधेयक जो है पाँच दिनों के अंदर अंदर में ही पारित कर दिया गया है। अब यहाँ पर देखते हैं कोई समीक्षा नहीं, यानी कि जो विधेयक पेश किए गए उसमें कोई समीक्षा, कोई कमेटी, कोई सिफारिश, ये सब चीज़ नहीं, कोई शोध अनुसंधान, ये सब कुछ हो नहीं पाया। तो कोई समीक्षा नहीं का मतलब क्या है? पारित किए गए विधेयकों में से कोई भी विधेयक जांच के लिए संसदीय समिति को नहीं भेजा गया। जैसे अलग अलग समितियां होती हैं संसद में, कमेटीज़ होती हैं, कुछ अस्थायी समितियां होती हैं, कुछ कह लें अस्थायी समितियां होती हैं। उनका काम होता है कि जो भी विधेयक पेश किए जा रहे हैं उससे संबंधित वो विचार विमर्श करते हैं, अपने तर्क प्रस्तुत करते हैं, जो सिफारिशें हो सकती हैं, जो सुधार हो सकते हैं, सुझाव हो सकते हैं, उसको पेश करती हैं। क्योंकि संसद के पास इतना सारा काम होता है कि वो एक एक बिंदु पर चर्चा नहीं कर सकते, तो वो कमेटी बना करके छोटी छोटी उनको भेज देते हैं कि आप इस पर डिस्कशन कीजिए और सुझाव जो है वो भेजिए। हालांकि सुझाव मानना ना मानना वो संसद के ऊपर ही है, लेकिन फिर भी उस पर डिस्कशन अच्छे तरीके से हो सके, उस पर शोध अनुसंधान हो सके, सिफारिशें और सुझाव आ सकें, इसके लिए कमेटीज़ को भेजा जाता है। जनता के पास भी जो है विधेयक से संबंधित ड्राफ्ट जो है वो भेजे जाते हैं जनता के लिए कि वो भी अपने ओपिनियन जो है साझा कर सकें। लेकिन इस बार जो विधेयक पारित किए गए उसमें कोई भी संसदीय समिति को नहीं भेजा गया कि वो उस पर डिस्कशन करें। संसदीय समितियां विधेयक की विस्तृत जांच करती हैं, जिसमें सांसद विशेषज्ञों, हितधारकों और सरकारी अधिकारियों के साथ मिलकर विधेयकों के निहितार्थों, विभिन्न जो प्रावधान है उसके सकारात्मक और नकारात्मक परिणाम हैं, इन सबको समझते हैं और फिर संशोधनों की सिफारिश करते हैं। उदाहरण के लिए दिवालियापन और शोधन अक्षमता संहिता जो है, दिवालियापन और शोधन अक्षमता संहिता और मोटर वाहन संशोधन विधेयक में संसदीय समितियों की सिफारिशों के आधार पर महत्वपूर्ण बदलाव किए गए थे। तो संसदीय समितियां का काम यही होता है कि वो उस पर सिफारिशें पेश करती हैं, जिससे जो एक्ट में जो नकारात्मक बातें हैं वो खामियां जो हैं वो निकल कर आ जाती हैं और अच्छी बातें जो है उसमें इंक्लूड की जाती हैं। तो ये नहीं हो पाया। संसदीय समितियों को भेजे गए विधेयक को, संसदीय समितियों को भेजे गए विधेयक को पंद्रहवीं लोकसभा में इकहत्तर प्रतिशत से घटाकर सोलहवीं में सत्ताईस प्रतिशत और निवर्तमान में बारह प्रतिशत कर दिया गया। मतलब क्या है कि जो भी विधेयक होते हैं वो अक्सर करके समितियों के पास भी जाते हैं डिस्कशन के लिए, मतलब डेप्थ डिस्कशन के लिए। लेकिन पंद्रहवीं लोकसभा में केवल इकहत्तर प्रतिशत गए संसदीय समितियों के पास। फिर सोलहवीं लोकसभा में सत्ताईस प्रतिशत विधेयक गए, लेकिन इस बार के जो सत्र है उसमें निवर्तमान सत्र में बारह प्रतिशत ही विधेयक जो हैं समिति के पास गए। फिर इसके अतिरिक्त आधे से अधिक सदस्य राज्यसभा की कार्यवाही के दौरान अनुपस्थित थे। सोचिए 250 की स्ट्रेंथ है हमारे राज्यसभा के अंदर में, आधे से अधिक मतलब गायब ही हैं। जैसे साधारण विधेयक जो होता है उसके लिए क्या होता है कि उपस्थित और मतदान देने वाले का जो है बहुमत होना चाहिए, जो बहुत ही साधारण विधेयक है। कभी-कभी होता है कि आधे लोग उपस्थित होने चाहिए और आधे से ज़्यादा तो अनुपस्थित ही हैं, तो ऐसी भी स्थिति कई बार बनी रही। आधे से अधिक सदस्य राज्यसभा की कार्यवाही के दौरान अनुपस्थित थे, जिसकी व्याख्या उस सदन की एक प्रवर समिति को न्यायाधिकरण संशोधन विधेयक को संदर्भित करने के लिए पारित प्रस्ताव से की जा सकती है, जिसे उन्यासी मतों से चौवालीस में खारिज कर दिया गया था। चलिए फिर एक पॉइंट, वर्तमान में राज्यसभा में 232 से अधिक सदस्य हैं। क्या 232 से अधिक सदस्य हैं राज्यसभा में, लेकिन जिस दिन प्रस्ताव पारित हुआ था उस दिन केवल 123 सदस्य उपस्थित थे, केवल 50% सदस्य हैं उपस्थित थे संसद के अंदर में, मतलब राज्यसभा के अंदर में। तो उपस्थिति जो है वो भी नहीं हो पा रही है। तो ये जो विशेषाधिकार है, अनुपस्थित हो जाए, कुछ भी हो जाए, तो इस पे थोड़ा सा एक जो विशेषाधिकार अधिनियम है, इस टाइप से चीज़ें आनी चाहिए। जो विशेषाधिकार है उसको परिभाषित करना चाहिए, क्योंकि संविधान में जो सांसद हैं उनके विशेषाधिकार को बहुत ज़्यादा परिभाषित नहीं किया गया उस तरीके से, मतलब उसको कंट्रोल करने जैसी बात बहुत ज़्यादा नहीं की गई है। संसद में ये चीज़ तो है कि अगर कोई सांसद साठ दिन तक लगातार बिना नोटिस दिए अगर संसद से गायब रहता है तो लोकसभा अध्यक्ष के पास ये अधिकार होता है कि वो उनके जो सदस्यता है उसको खारिज कर सकें।
ठीक है, इस प्रकार हाल की संसदीय कार्यवाही में कई विधेयक बिना किसी चर्चा, शोध और जांच के पारित किए गए। तो ये जो पॉइंट हमने देखा यहाँ पर, पहले तो यहाँ पे हमने संदर्भ में देख लिया कि क्या चीज़ चल रही है इस समय, फिर हमने क्या होता है कार्य समय, इस पर भी चर्चा कर ली कि उस पर डिस्कशन होता है, समय लगता है, और फिर हमने देखा कोई समीक्षा नहीं की गई, जैसे संसदीय समितियों इन सबको नहीं भेजा गया ताकि उस पर डिस्कशन हो सके हो सके। अब कुछ महत्वपूर्ण विधेयक हैं जो सत्र के दौरान पारित महत्वपूर्ण विधेयक हैं, वो कौन से हैं? तो यहाँ पे कुछ विधेयकों की लिस्ट है जो इस बार की संसद में पारित हुए हैं। पहला, राज्यों को आरक्षण के उद्देश्य से पिछड़े वर्गों अर्थात अन्य पिछड़ा वर्ग की पहचान करने की अनुमति प्रदान करने के लिए संवैधानिक संशोधन। देखिए, संविधान का जो 127वां संशोधन किया गया है, 127वां संवैधानिक संशोधन 2021 के अंदर में, उसमें वो किस चीज़ से संबंधित है? तो वो पहली बात तो ओबीसी के आरक्षण से संबंधित है। पहले व्यवस्था ये थी कि ओबीसी कौन सा व्यक्ति होगा इसका निर्धारण करता था भारत का राष्ट्रपति, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया करता था, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया करता था। लेकिन 127वें संवैधानिक संशोधन के तहत ये निर्णय लिया गया है, ये संशोधन किया गया है कि अब कौन व्यक्ति या मतलब कौन सा समुदाय ओबीसी के अंदर में रखा जाएगा, इसका निर्णय संबंधित राज्य की विधानसभा और जो यूटी हैं उसके अधिकारी वहाँ की जो विधानसभा है वो कर सकेंगे अपने अपने स्तर पर। यानी ओबीसी में कौन सा वर्ग आएगा इसका निर्धारण राज्य करेंगे और जो केंद्र शासित प्रदेश है वो खुद ही करेंगे, राष्ट्रपति का हस्तक्षेप इसमें नहीं रहेगा। तो ये ही है एक सौ सत्ताईसवां संविधान संशोधन। इस संशोधन के अंतर्गत राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संसद के एक अधिनियम द्वारा स्थापित एक वैधानिक निकाय से एक संवैधानिक निकाय में परिवर्तित कर दिया गया। फिर से एक सौ सत्ताईसवां संवैधानिक संशोधन के अंतर्गत राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संसद के एक अधिनियम द्वारा स्थापित एक वैधानिक निकाय से एक संवैधानिक निकाय में परिवर्तित कर दिया गया है। यानी राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग अब बन गया क्या, एक संवैधानिक निकाय। तो पीसीएस के प्रश्न में आईएएस में आ सकता है कि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग है क्या, एक वैधानिक निकाय है, संवैधानिक निकाय है, सलाहकारी निकाय है या एक कैसा निकाय है? तो बता दें कि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग एक संवैधानिक निकाय है और किसके तहत बन गया ये? एक सौ सत्ताईसवां संविधान संशोधन विधेयक के तहत बन गया है। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग संवैधानिक निकाय बन गया है। इसके अतिरिक्त भारत के राष्ट्रपति को ओबीसी की सूची निर्दिष्ट करने की आवश्यकता है, जिसका अर्थ है कि राज्य सरकार पिछड़े वर्गों की सूची जारी नहीं कर सकती है। हालांकि यह स्पष्ट किया गया था कि राज्य को भी ऐसा करने की शक्ति प्राप्त है। ठीक है, यानी किया नहीं गया था ना, अभी कर दिया गया है कि राज्य भी जो है ओबीसी वाली लिस्ट जारी कर सकते हैं।
फिर दूसरा विधेयक है आयकर अधिनियम 2012 के संशोधन द्वारा। क्या? आयकर अधिनियम 2012 के संशोधन द्वारा 1961 से प्रभावी पूर्वव्यापी प्रावधानों को उलट दिया गया। इसके ऊपर हमने एक छोटा सा वीडियो भी बनाया है, तो आप उसको भी देख सकते हैं। आयकर अधिनियम 2012 के संशोधन द्वारा 1961 से प्रभावी पूर्वव्यापी प्रावधानों को उलट दिया गया था। इसके अंतर्गत वोडाफोन को भी बड़ी रकम चुकानी थी, जिसे अब निरस्त कर दिया गया है। यानी 2012 में एक अधिनियम आया था, आयकर अधिनियम 2012, जिसमें यह था कि 2012 से पहले जो कंपनियां भारत में काम कर रही हैं उनको जो है पूर्ववर्ती समय से टैक्स पे करना पड़ेगा, जिसके खिलाफ वोडाफोन, केयर्न ये सब जो है अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर भी आवाज़ उठाए थे। तो इसमें भारत को पराजय मिली थी और उससे संबंधित भारतीय संसद ने एक संशोधन विधेयक भी पेश किया था और वो पारित हो गया है। यानी कि अब पूर्ववर्ती जो प्रावधान थे, पूर्वव्यापी प्रावधान को फिर से बदल दिया गया है, यानी कि अब बैक डेट से टैक्स नहीं ले सकती हैं। तीसरा है जमा बीमा और ऋण गारंटी निगम, जो पाँच लाख रुपए तक की सभी बैंक जमा राशियों का बीमा करते हैं। यदि कोई बैंक परिसमापन या पुनर्निर्माण के अधीन है तो 90 दिनों के भीतर अंतरिम भुगतान की आवश्यकता में संशोधन करने के लिए एक अधिनियम पारित किया गया था। ठीक है, बीमा जो सम, अपना सूची है, जिसको बोलते हैं सूचियां, जो तीन सूचियां हैं सातवीं अनुसूची में, एक केंद्र सूची है, राज्य सूची है, समवर्ती सूची है। तो बीमा किस सूची के अंतर्गत आता है? तो आप इसको कमेंट सेक्शन में बताइए कि बीमा क्या राज्य सूची में आता है या केंद्र सूची में आता है या समवर्ती सूची में आता है। चौथा, सामान्य बीमा व्यवसाय राष्ट्रीयकरण अधिनियम में, क्या सामान्य बीमा व्यवसाय राष्ट्रीयकरण अधिनियम में संशोधन किया गया था, जिससे कि सरकार सामान्य बीमा कंपनियों में अपनी हिस्सेदारी इक्यावन प्रतिशत से कम कर सके। ठीक है, पांचवा क्या है? सदस्यों की नियुक्ति की प्रक्रिया और उनके कार्यबल और सेवा की शर्तों को निर्दिष्ट करने वाले अध्यादेश को प्रतिस्थापित के लिए न्यायाधिकरण संशोधन विधेयक पेश किया गया था। हालांकि विधेयक ने चार वर्ष के कार्यकाल को बरकरार रखा था, जिसे सर्वोच्च न्यायालय ने पाँच वर्ष में बदल दिया था, और न्यायिक सदस्यों के लिए न्यूनतम उम्र पचास वर्ष थी, जिसे न्यायालय ने अपने फैसले में दस वर्ष के अनुभव वाले वकीलों को अनुमति प्रदान करने के लिए संशोधित किया था। क्या इन प्रावधानों को अदालत में चुनौती दी जानी चाहिए? इसकी जांच की जानी चाहिए। चलिए, छठा, नीतिगत मुद्दों के संदर्भ में लोकसभा में कोई चर्चा नहीं की गई थी, जबकि राज्यसभा में कोविड नाइन्टीन के प्रबंधन पर पाँच घंटे तक सिर्फ एक ही चर्चा हुई थी।
सातवां, तेईस हज़ार छः सौ पचहत्तर करोड़ के अनुदान की अनुपूरक मांग को लोकसभा में बिना किसी चर्चा के पारित कर दिया गया था। ये अनुदान मांग, अनुपूरक मांग अलग अलग प्रकार की मांगें होती हैं। संसद में अलग अलग प्रकार की मांग, अनुपूरक मांग होता है। आ, फिर कह लें कि जो एक्स्ट्रा डिमांड होता है, इस टाइप की अलग अलग प्रकार की डिमांडें होती हैं। यानी संसद को यदि काम करना है, सरकार काम करना है, धन जो आवंटित किया गया था वो खर्च हो गया है, तो वो अनुपूरक मांगे भी कर सकती हैं। अच्छा, पाठ्यक्रम में सुधार की आवश्यकता, ये क्या है? पाठ्यक्रम में सुधार की आवश्यकता। विधानसभा और कार्यपालिका के अलग होने का कारण कार्यपालिका शक्ति पर नियंत्रण होना है। हालांकि विधानसभा अपने कामकाज में अप्रभावी है। यानी हम कह सकते हैं कि संसद क्या काम कर सकती है इस समय जिससे कि संसदीय प्रक्रिया है, लोकतांत्रिक प्रक्रिया है, ये बाधित ना हो। तो इसके लिए विधानसभा और कार्यपालिका के अलग होने का कारण कार्यपालिका शक्ति पर नियंत्रण होना है, और हालांकि विधानसभा अपने कामकाज में अप्रभावी है। संसदीय सत्र के दौरान विधेयकों को समितियों द्वारा बिना बहस और जांच के पारित कर दिया गया था। तो इस पर काम हम कर सकते हैं कि उसको समितियों को भेजें जिससे उस पर चर्चा हो सके, बहस हो सके। प्रश्नकाल, संसद में जो 11 से 12 बजे का समय होता है उसको बोलते हैं प्रश्नकाल। 12 बजे लंच हो जाता है, फिर उसके बाद होता है कह लें कि शून्यकाल होता है बीच में, उसके बाद फिर होता है मंत्री उसका जवाब देते हैं, उसके बाद में अन्य प्रक्रियाएं होती हैं। तो प्रश्नकाल शायद ही चल पाया था। प्रश्नकाल में जो विपक्षी दल होता है वो मुख्य रूप से मंत्री से या सरकार से प्रश्न करता है और मंत्री जो है उसका जवाब देते हैं। तो प्रश्नकाल शायद ही चल पाया था इस वाले सत्र में, और राज्यसभा में भी केवल एक ही बहस हुई थी। इसके अतिरिक्त 10 मिनट में से भी कम समय में एक बड़ा अनुपूरक बजट पारित कर दिया गया था, जिस पर एक भी सदस्य ने बात नहीं की थी। तो इस पर हम काम कर सकते हैं कि प्रश्नकाल जो है इसकी महत्ता को हम समझें। संसदीय कार्यवाही में इन कार्यवाहियों को ठीक करने की आवश्यकता है जिससे कि सत्र के दौरान प्रभावी कामकाज, क्या प्रभावी कामकाज हो सके। तो हम निष्कर्ष में क्या कह सकते हैं, अगले वर्ष की संसद की सत्रहवीं वर्षगांठ होगी और एक बड़े भवन में स्थानांतरित होगी। अगले साल जो है एक नया संसद भवन अपना बन रहा है भारत का, तो अगले वर्ष संसद की सत्रहवीं वर्षगांठ होगी और एक बड़े भवन में स्थानांतरित किया जाएगा उसको, जहां कोई भाषण होंगे, जहां कई भाषण होंगे। लेकिन यह समय सांसदों के लिए एक साथ कार्य करने और विधेयकों पर उपस्थिति न उपस्थिति होना चाहिए। देखिए, अब्सेंट रहने से जो प्रतिनिधित्व है वहाँ की जनता का वो हो नहीं पाता है। चर्चा करें वो लोग ना, बार बार भागे नहीं संसद से, उस पर बाकायदा डिस्कशन करें, सॉलिड डिस्कशन जो हो सकता है उसको करें, बहस करें, फिर जांच उस पर करें, समितियों को जाएं, फिर लाइब्रेरी में जाएं, उस पर जांच पड़ताल करें।
तो ये सब करके हम सत्र को प्रभावी बना सकते हैं। अगली बार जब ऐसे सत्र आयोजित किए जाएं तो उसमें हमारे सांसद इस बात का ज़रूर ख्याल रखें कि उनको संसद ने बड़े कह लें कि विश्वास के साथ चुन करके भेजा है ताकि आप उनका संसद में प्रतिनिधित्व करें। जो जो विधेयक पेश किए जा रहे हैं संसद में वो उनकी जनता के लिए हैं। तो अगर वो अपनी बात को शोध नहीं करेंगे, अनुसंधान नहीं करेंगे, तो उनका वहाँ पे रहना जो है वो एक तरीके से व्यर्थ हो जाएगा। तो कोई भी यदि बहस की जाए तो बहस का स्तर जो है वो अच्छा हो, तथ्यात्मक हो, तर्कपूर्ण हो, जिससे जो संसदीय प्रक्रिया है वो सही तरीके से हो, कानून सही तरीके से पास किए जाएं, जिससे सभी जनता को संतुष्टि मिले और बाद में विपक्ष जो है उसको ये ना कहना पड़े कि हमने इसमें भाग ही नहीं लिया था। तो विपक्ष जो है एक बहुत बड़ी भूमिका निभाता है किसी भी लोकतांत्रिक देश में, ना? जो विपक्ष होता है बहुत बड़ी भूमिका निभाता है। सरकार कहीं निरंकुश ना हो जाए इसके लिए विपक्ष का होना बहुत ज़रूरी है। और विपक्ष चर्चा का स्तर अगर इतना लो करे रहेगा तो जाहिर सी बात है विपक्ष का होना ना होना सब व्यर्थ हो जाएगा, फिर बराबर है। तो भारत में एक सशक्त विपक्ष रहे जिससे सरकार पे अंकुश लग सके, सरकार निरंकुश ना बन सके, कोई विधेयक यूं ही ना पास हो पास हो जाए, इसके लिए विपक्ष को आत्ममंथन करने की आवश्यकता है। सरकार को भी ये ज़रूर चाहिए कि अब विपक्ष को जो है विश्वास में लेकर के आएँ, उनको समझाएं कि वो प्रक्रियाओं में भाग लें और अपनी जनता का प्रतिनिधित्व करें। सभी मिल कर के काम करेंगे तो एक्ट की जो खूबसूरती है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, और आशा है कि ये वाला जो प्रश्न है यूपीएससी में इस बार के मेंस एग्ज़ाम में ज़रूर पूछ लिया जाए। तो मेरे ख्याल से इम्पोर्टेंट था इसलिए मैंने डिस्कशन किया। पूरा देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नमस्कार, जय हिंद।